अस्सलाम वालेकुम। Good to have you at Urdu Audio Books. हाजिर खिदमत है Nemrah Ahmad का novel Mushaf, episode three. Sidra नाजुक हील की टक टक करती ट्रॉली धकेलती ले गई और वो खाली किचन में खामोशी से कुर्सी पर बैठ गई। मुसर्रत भी मेहमानों के पास थीं। जाने कैसे ताई को उनके फ़र्द होने का ख़याल आया था और उनको वहीं बिठा लिया था। टिशू, Mehmal टिशू। नाइमा चची ने ज़ोर की आवाज़ लगाई तो वो तेज़ी से उठी। टिशू रखना भूल गई थी। उफ, वो टिशू का डब्बा उठाकर भागी। बस लाउंज में लम्हे भर को रुक कर बड़े आईने में ख़ुद को देखा। ऊंची पोनी टेल, स्याह जीन्स पे लंबा सफ़ेद कुर्ता और गर्दन के गिर्द मखसूस अंदाज में लिपटा एक टाई एंड डाई दुपट्टा, जिसे वो बहुत से जोड़ों के साथ चलाती थी। ये गालिबन पिछले से पिछली बकरीद पर बनवाया गया जोड़ा था, जो अब तक खासा घिस चुका था। खैर, कौन सा मेरे रिश्ते के लिए आए हैं? वो शाने उचका कर ड्राइंग रूम की तरफ बढ़ गई। नफीस और बावक़ार सी बेगम नोमान बड़े सोफे पर तकल्लुफ़ से बैठी मुस्कुराते हुए ताई महताब की बातें सुन रही थीं। उसे आते देखकर कदरे खुश दिली से उठकर खड़ी हुई। Mehmal बेटा, आप अब आई हो? कब से पूछ रही थी तुम्हारी ताई से। वो एकदम गड़बड़ा सी गई, लेकिन संभल कर आगे बढ़कर मिली। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। इतनी देर से पूछ रही थी तुम्हारा। वो मैं, हाँ I know बेटा, तुम इस एहतमाम में लगी हुई होगी। मुझे याद है जब मैं करीम भाई के अयादत के लिए आई थी तो इस अकेली बच्ची ने सारा खाना बनाया था। वो उसे अपने साथ बिठा कर प्यार से देखते दो बरस पुरानी बात कर रही थीं। वो घबरा कर कभी ताई के तने नकूश को देखती तो कभी सिदरा की मुतगय्यर होती रंगत को। वो तो बस टिशू देने आई थी, फिर इतना इस्तकबाल, छह माने दारद। आप ये ड्रम स्टिक्स लेना भाभी, ये ताई ने उनकी तवज्जो हटाना चाही। अरे ये तो मेरी फेवरेट है Mehmal, तुमने बनाई है ना? मुझे याद है तुमने उस दफ़ा भी खाने में ये बनाई थी और फरी बेटी स्पेशली तुमसे रेसिपी पूछ कर गई थी। और उसे समझ नहीं आ रहा था कि क्या करे। बेबसी और बेचारगी से वो बमुश्किल सर हिला पा रही थी। उधर ताई महताब अब परेशान हो रही थी। यही तो हमेशा से होता चला आ रहा था। सिदरा के रिश्ते के लिए आने वाली हर मेहमान को वो Mehmal और मुसर्रत की बनाई गई चीज़ें ये मेरी सिदरा ने बनाई हैं कहकर पेश करती थीं, मगर जाने कब वो खातून उनके घर की सारी सुनगुन ले गई थीं।
बस भाभी, बच्चियां माशाअल्लाह सभी सुघड़ हैं हमारे घर में। फिज़ा चची ने बज़ाहिर मुस्कुरा कर बात संभाली, मगर कदरे बेचैन वो भी थीं। कहीं कुछ बहुत गलत था। जी, मगर ये सब तो सिदरा ने बनाया है, बेचारी सुबह से लगी हुई थी। मुसर्रत ने जल्दी से कहा। जी जी, ताई मेहताब ने फ़ौरन ताईद की। वेरी गुड सिदरा। बेगम नुमान अब बॉक्स पेटीज़ ले रही थीं। ये बॉक्स पेटीज़ तो बहुत अच्छी बनाई है सिदरा, इसकी फिलिंग में क्या डाला है? और सिदरा के तो फरिश्तों को भी इल्म न था कि बॉक्स पेटीज़ में डलता क्या क्या है। वो एकदम कंफ्यूज सी होकर माँ की शक्ल देखने लगी। दरअसल मैं कुकिंग का बहुत शौक़ रखती हूँ और मेरे बच्चों का टेस्ट भी बहुत आला है। नोमान साहब ख़ुद मुनफरिद और अच्छे खानों के रसिया हैं, इसलिए हमेशा कहते हैं कि बहू ढूंढना तो उसके हाथ का जायका चखकर ही रिश्ता मांगना। वैसे तो आपकी सारी बच्चियां ही माशाअल्लाह बहुत खूबसूरत सलीक़ामंद हैं, मगर Mehmal तो मुझे ख़ास तौर पर अज़ीज़ है। सईदा आपा ने ज़िक्र तो किया होगा कि मैं किसी ख़ास मकसद के लिए आ रही हूँ, तो अब लंबी चौड़ी क्या तमहीद बांधूँ। मेहताब आपा, फ़ुरक़ान तो आपका देखा भाला है, अल्लाह का शुक्र है उसने हर तरह से नवाजा है हमें। बस Mehmal के लिए मैं आप लोगों के पास सवाल करने आई हूँ, अगर हो सके तो इसे मेरी बेटी बना दें। और मेहताब ताई से मज़ीद सुनना दुश्वार हो रहा था। Mehmal तुम अंदर जाओ। उन्होंने ख़ुद को बमुश्किल नॉर्मल रखते हुए इशारा किया तो वो जो हक व दक बैठी सुन रही थी तेज़ी से बाहर निकल गई। पीछे क्या बातें हुईं, किसने क्या कहा, कब उन खातून को खाना खिलाए बग़ैर रुखसत कर दिया गया और ताई के बंद कमरे में सारे बड़ों की क्या गुफ्तगू हुई, वो हर शय से दूर अपने कमरे में कान लपेटे पड़ी रही। उसका दिल कुछ भी करने को नहीं चाह रहा था। अजीब सी कैफियत थी, जैसे बंद गार में रोशनी और हवा का कोई रोज़न खुल गया हो। बेकैफ और रूखी फीकी ज़िंदगी में एकदम ही बहुत खुशगवार और सरसब्ज़ मोड़ आया था। उम्मीदें फिर से ज़िंदा हो गई थीं और उसे लग रहा था कि एक नई ज़िंदगी बाहें फैलाए उसके इस्तकबाल में खड़ी है। एरोनॉटिकल इंजीनियर, खुश शक्ल फ़ुरक़ान, माँ बाप का अकलौता बेटा, अच्छे खानों का शौकीन। उसके लब आप ही आप मुस्कुराने लगे थे। उन्होंने सिदरा की जगह मेरा रिश्ता मांगा। कैन यू बिलीव इट? मैं तो इतनी शॉक्ड हो गई हूँ। ओ गॉड! बट इतना अच्छा प्रपोज़ल है। वो आंटी इतनी लविंग और स्वीट थी कि मैं क्या बताऊँ तुम्हें। और पता है, उनका बेटा एरोनॉटिकल इंजीनियर है। और तुम मेरी बात सुन रही हो या नहीं?
उसने फ़ाइल में सफ़े तरतीब से लगाती नादिया का कंधा हिलाया तो वो हाँ हाँ बताओ ना फिर क्या हुआ? कहकर फिर से सफ़ों की तरतीब ठीक करने लगी। होना क्या था? ताई अम्मा की तो शक्ल देखने वाली हो गई थी। अच्छा। नादिया अब इंग्लिश की किताब के वर्क उल्टाती कुछ तलाश कर रही थी। वो दोनों कॉलेज के बरामदे की सीढ़ियों पर बैठी थीं। Mehmal उसे कल की सारी रूदात सुना रही थी। ताई ने मुझे फ़ौरन वहाँ से भेज दिया। बेचारी हर चीज़ सिदरा की बनाई कहकर पेश कर रही थी, मगर वो आंटी भी बहुत तेज़ थी। ऐसे परखचे उड़ाई कि ताई कई दिन तक याद। तुम मेरी बात नहीं सुन रही हो नादिया। उसने खफा सी होकर मुंह मोड़ लिया। नहीं नहीं, सुन रही हूं ना। नादिया ने बौखला कर फाइल एक तरफ सीढ़ी पर रखी, मगर वो मुंह मोड़े बैठी रही। अच्छा बताओ ना, वो साहब मैकेनिकल इंजीनियर हैं? मैं दो घंटे से बक बक कर थक गई हूँ कि वो एरोनॉटिकल इंजीनियर है। तुम अगर सुन लेती तो ये सवाल ना करती। तुम अपनी फाइल जोड़ो, मैं जा रही हूँ। बैग उठाकर खड़ी हुई तो नादिया भी साथ ही उठी। अरे नाराज़ तो ना होना। नहीं यार, सीरियसली नाराज़ नहीं हूँ, मुझे याद आया, मुझे अभी मैडम मिसबाह से मिलना था एक काम करने के लिए। मैं ज़रा थोड़ी देर तक आती हूँ। Mehmal ने बज़ाहिर मुस्कुरा कर कहा और मुड़कर चल दी। जब वो तेज़ तेज़ सर झुकाए चलती तो ऊंची पोनीटेल साथ ही इधर उधर झूलती बहुत अच्छी लगती थी। चंद कदम दूर उसने ज़रा सा मुड़कर देखा, नादिया बहुत आराम और इन्हमाक से बैठी अपनी फ़ाइल में कुछ लिख रही थी। वो तास्सुब से वापस आगे को चलने लगी। कितनी जल्दी उसकी सो कॉल्ड बेस्ट फ्रेंड ने उसकी फीकी मुस्कुराहट के साथ कहे गए आखिरी जुमले पर यकीन कर लिया था, जैसे वो वाकई नाराज़ नहीं है। हालांकि वो थी। घर में अम्मा थी तो कॉलेज में नादिया, जिनसे वो दिल की बात शेयर कर लेती थी, मगर दोनों बेतवज्जही से सुनती थीं। कभी काम में मसरूफ़ हूँ हाँ कह दिया तो कभी तो सुना ही नहीं। इस दुनिया में कोई भी नहीं है। वो सामने वाले बरामदे के एक तन्हा सुतून से टेक लगाकर बैठ गई और उदासी से सामने लॉन के सब्ज़े को देखा। सुनहरी और चमकीली सुबह हर सू बिखरी थी। घास पे टोलियों की सूरत में सफ़ेद यूनिफॉर्म में मलबूस लड़कियां बैठी थीं। कोई खाने पीने में तो कोई गपशप में मसरूफ़ थी। सबकी अपनी अपनी दुनिया थी और वो उनमें मगन थीं। क्या यही ज़िंदगी होती है? या क्या उसकी सी ज़िंदगी, मुश्किल ज़िंदगी किसी और की न थी? उसने आज़रदगी से सोचा, क्या मुझे कभी वो खुशियां नहीं मिलेंगी जो मैं चाहती हूँ? बड़ा सा घर, बेतहाशा दौलत, ताकत, असर रसूख, मोहब्बत करने वाला लाइफ पार्टनर, क्या ये सब मेरे कदमों में एक साथ ढेर हो सकता है?
उसने सुतून से सर टिकाकर आंखें मूंद लीं। बंद पलकों पे सुनहरे ख्वाब उतरने लगे थे। वो एरोनॉटिकल इंजीनियर या फवाद, मैं इनमें से किसी की भी बीवी बन जाऊं तो सब कुछ मेरा हो सकता है, सब कुछ मेरे कदमों में ढेर हो सकता है। बुलंद, हर चीज़ की बुलंदी। जो वो अमलियात कर लेता है वो दुनिया पे राज करता है। कुछ ऐसा हो कि तुम्हें तंग करने वाले लोग तुम्हारे आगे पीछे फिरने लगें, मालो दौलत तुम पे निछावर हो, तुम्हारा महबूब तुम्हारे कदमों में आ गिरे। और अगर मैं ऐसा कुछ तुम्हें दे दूं तो? उसने झटके से आंखें खोली। एकदम से ही वो सारी बातें और उस स्याह फाम लड़की की स्याह चमकीली आंखें उसे याद आई थीं। तुम सबको अपनी मुट्ठी में करके दुनिया पर राज करो, क्या तुम यही नहीं चाहती? उसने घबरा कर इधर उधर देखा। यूं लगता था वो लड़की अपनी भेद भरी आवाज़ में उसके पास से ही बोल रही है। पता नहीं क्या करूं। उसका दिल जोर जोर से धड़क रहा था। एक लम्हे को उसने वो किताब उससे मांगने का सोचा, मगर दूसरे ही पल खौफ का गलबा तारी हो गया। नहीं नहीं, मालूम नहीं कौन सा सिफली इल्म है उसके पास, मैं इन कामों में नहीं पड़ूंगी। आगा जान को इल्म हुआ तो टांगे तोड़ देंगे मेरी। वो खुद को सरजनिश करती फाइल और बैग संभाले उठ खड़ी हुई। उसे अब उस स्याह फाम लड़की से कोई बात नहीं करनी थी, बस उसने फैसला कर लिया था। अलबत्ता दिल के किसी छुपे खाने में उस किताब को हासिल करने की ख्वाहिश ने भी बहुत खामोशी से सर उठाना शुरू कर दिया था। उन दिनों मुसर्रत बहुत खुश रहने लगी थीं और वो उनको देख देख कर खुश होती। पता है Mehmal, बहुत अच्छे लोग हैं ये। नुमान भाई बड़े भले मानस इंसान हैं और उनका बेटा तो बहुत ही खूबरू है। अल्लाह ने हमारी सुन ली है, वो ज़रूर हम पर रहम करेगा। वो कभी कभी बैठकर उसको बताने लग जाती तो वो खामोशी से मुस्कुराहट दबाए सर झुकाए सुनती चली जाती। अब तो घर के काम भी आराम से कर देती। कुछ दिन से ताई को जवाब देने भी छोड़ दिए थे। पहली दफ़ा इस जिंदान से निकलने की कोई उम्मीद जो बंधी थी। सिदरा अलबत्ता उसे उठते बैठते बहुत अजीब नज़रों से देखती थी। Mehmal परवाह ना करती, मगर उस रोज़ तो हद ही हो गई। वो शाम की चाय की ट्रॉली धकेलती बाहर लॉन में आई तो सिदरा ने एकदम उसे देखते ही मुंह फेर लिया। शायद अभी तक नाराज़ हैं, उसने सोचा, और फिर जैसे मदावा करने के लिए सबसे पहले सिदरा का कप बनाया। सिदरा आपी चाय। बहुत शाइस्तगी से मुस्कुरा कर कप बढ़ाया।
आपी, मैं तुम्हारी आपी लगती हूँ। सिदरा ने कप लेते लेते ज़ोर से पटक दिया। गरम उबलती हुई चाय Mehmal के घुटने पर गिरी और वो बिलबिला कर खड़ी हुई। कप घास पर जा गिरा। यूँ लोगों के सामने आप ही कहकर तुम ये ज़ाहिर करती हो कि मैं बूढ़ी हो गई हूँ हाँ? सिदरा एकदम चिल्लाने लगी थी। मम्मी मम्मी इसको देखें, ये हमेशा यही करती है, ये हमेशा लोगों के सामने मुझे बेइज्जत करती है। सिदरा ने ज़ोर ज़ोर से रोना शुरू कर दिया। अरे, इनकी तो आदत है, ये माँ बेटी तो इस घर की कोई खुशी देख ही नहीं सकती। ना मेरी बेटी, तू गम ना कर, और अब खड़ी हो क्या हो, जाओ अपनी नहूसत लेकर जाओ मेरे सामने से। ताई मेहताब ने भी बहुत दिनों का गुस्सा यकदम निकाला। वो जो शौक सी थी भागती हुई अंदर आई। मुसर्रत भी परेशान सी किचन में खड़ी थी, उन्होंने भी सुन लिया था। Mehmal कुछ कहे बगैर अंदर कमरे में बंद हो गई। अंदाज़ा तो उसे था ही कि ताई का मूड उस रोज़ से बेगम नुमान की बातों पर ख़राब है, मगर वो कुछ कह भी ना रही थी, चुप ही साध ली थी। शायद इस बात पे कि अब वो Mehmal की होने वाली ससुराल थी, उनसे क्या पंगा लेना। मगर रात में उसकी ये खुशफहमी भी दूर हो गई जब उसने किचन में ताई मेहताब को मुसर्रत से कहते सुना, हमने तो उसी रोज़ नुमान भाई लोगों को इनकार कर दिया था। Mehmal की कौन सा शादी की उम्र है, अभी घर की बड़ी बेटियाँ हैं, पहले उनकी होगी फिर ही Mehmal का सोचेंगे। चाय आगा साहब के कमरे में पहुँचा दो, वो रात का खाना नहीं खाएँगे, और टेबल लगा दो। वो हुक्म सादर करके बेनियाजी से निकल गई। किचन के दरवाजे पे धुआँ धुआँ चेहरा लिए खड़ी Mehmal पे बस एक इस्तेहज़ाइया निगाह उछाली थी, जबकि अंदर निढाल सी बमुश्किल खड़ी मुसर्रत को देखना भी गवारा ना किया था, जिनके दिल पे उन्होंने उल्टी बर्छी फेर दी थी। उसे नहीं इल्म था कि क्यों, मगर वो रात देर तक बरामदे की सीढ़ियों पर बैठी रोती रही थी। अंदर सब सो रहे थे, मुसर्रत भी सोने चली गई थी। वो पढ़ाई का बहाना करके बाहर आई थी और देर से उधर बैठी बेआवाज़ आँसू बहा रही थी। कच्ची उम्र का पहला ख्वाब था, वो भी ऐसे किरची किरची हुआ था कि रूह बिलबिला उठी थी। वो इतनी हर्ट हुई थी कि दिल फट रहा था। कोई इतना भी जालिम हो सकता है जितनी ताई थी, जितने ये सब लोग थे। उसका दिल चाह रहा था वो बेखबर सोते उन लोगों के कमरों को आग लगा दे या छुरी से उनकी गर्दनें काट फेंके या जहर देकर सबको मार दे और आखिर में खुद भी फांक ले। नफरत, बहुत शदीद नफरत महसूस होती थी उसे अपने इन रिश्तेदारों से। उसका दिल चाहता था वो इन घटिया और कमीने लोगों से दूर चली जाए, जहाँ उसे उनकी शक्ल ना देखनी पड़े।
और वो वाकई अब चली भी जाएगी। उसने सोच लिया था, बस एक दफ़ा उसे वो स्कॉलरशिप मिल जाए जिसके लिए उसने ब्रिटिश हाई कमीशन के ऐलान के बाद अप्लाई किया था कि भले घर के जो हालात हों, उसने फिफ्थ से एफएससी तक हर बोर्ड एग्ज़ाम में पूरे बोर्ड में टॉप किया था। एफएससी प्री इंजीनियरिंग में टॉप करने के बावजूद उसका इंजीनियरिंग की तरफ़ रुझान न था या रहा ना था, सो बीएससी मैथ्स में एडमिशन ले लिया था और उसे उम्मीद थी कि अब भी वो ही टॉप करेगी। और अगर स्कॉलरशिप उसे मिल जाए तो बहुत आसानी से उसे ज़िंदान से छुटकारा मिल जाएगा। वो आँसू हथेली की पुश्त से रगड़ती इस सोच में गलतां थी कि कोई उसके सामने आ खड़ा हुआ। वो जूते देखकर चौंकी और भीगा हुआ चेहरा उठाया। वसीम उसके बिल्कुल सामने खड़ा था। वसीम भाई! वो करंट खाकर उठी और दो कदम पीछे हटी। वो ताई मेहताब का तीसरे नंबर का बेटा था, फ़हद का छोटा और नाकारा और आवारा भाई। उस वक्त भी वो अपनी सुर्ख आँखों से उसे घूर रहा था। जाने का बचाना कहकर उधर खड़ा हुआ था। खुला गिरेबान, तंग जीन्स, गर्दन से लिपटी चेन, बिखरे बाल और सुर्ख आँखें। वो नशा करता था। घर में सबको इल्म था। यहाँ तक कि फ़िज़ा चाची अपनी बेटियों को उसके करीब भी ना जाने देती थीं। खुद हसन भी एहतियात करता था। आरज़ू अलबत्ता लापरवाह निडर थी। वैसे भी वसीम घर में बहुत कम ही नज़र आता था। Mehmal हर मुमकिन एहतियात करती कि अकेले में उसका सामना ना हो कि उसे उसकी आँखों से खौफ आता था। मगर आज जाने कैसे? क्या कर रही हो? वो एक कदम ऊपर स्टेप पे चढ़ा तो वो बेइख्तियार पीछे हटी। कुछ भी नहीं, वो आगा जान आवाज़ दे रहे हैं। वो एकदम पलट कर अंदर भाग गई। वसीम ने तमस्खुराना सर झटका, चंद लम्हे इधर उधर खड़ा सोचता रहा और फिर बाहर गेट की तरफ़ चल दिया। वो बहुत बोझल सी थी। वो बस स्टॉप पर बेंच पर अकेली बैठी मुतवर्रम आँखों से दूर उफ़क़ पर जाने क्या तलाश कर रही थी, जहाँ नीली सुबह के परिंदे उड़ रहे थे। रात भर के रोने के बाइस उसके सर में दर्द की टीसें उठ रही थीं और ऊपर से वो स्याह फाम लड़की भी नहीं आई थी। जाने आज वो किधर रह गई थी, अभी तक क्यों ना आई थी? सिर्फ़ इसलिए Mehmal आज पंद्रह मिनट पहले ही आ गई थी ताकि दस के बजाय पच्चीस मिनट उसके साथ मिल जाएँ। मगर ये तो उसे मालूम भी ना था कि वो आती कब थी। उसे तो ये भी मालूम ना था कि वो उसका इंतज़ार क्यों कर रही थी। हालाँकि कोई बात ऐसी ना थी जिसे वो उसके साथ शेयर कर सकती, किसी मसले का हल दरियाफ्त कर सकती या उसके साथ बैठकर रो सकती।
नहीं, उसके पास बताने को तो कुछ भी नहीं था। फिर भी उसे उसका इंतज़ार था। वो बार बार कलाई पर बंधी रिस्ट वॉच देखती। लम्हे सरकते जा रहे थे। पच्चीस मिनट ख़त्म होने को थे, मगर उस स्याह फाम लड़की का दूर दूर तक कोई नामो निशान न था। बस का हॉर्न बजा तो वो शिकस्ता कदमों से उठकर चल दी। संगी बेंच खाली रह गया। सुबह के परिंदे अपने सफ़र को निकल गए और नीलाहट भरा उफ़क सुनहरी किरणों से भीगने लगा। वो बहुत उदास सी बस में सवार हुई थी। सारा रास्ता खामोश सी गर्दन मोड़े खिड़की से बाहर देखती रही। उसकी लंबी सुराही मानंद सुनहरी गर्दन ऊँची पोनीटेल के बाइस पीछे से भी झलकती थी और उसे यकसर मुमताज़ बना देती थी। बस के रुकने से कबल उसने बैग में से पॉकेट मिरर निकाल कर देखा और फिर कुछ सोचकर मुतवर्रम सूजी आँखों को छुपाने को गहरा काजल डाल लिया था। Mehmal, तुम इतना काजल मत डाला करो। माइंड मत करना, मगर तुम्हारी आईज बिल्कुल गोल्डन कलर की हैं और काजल में बिल्कुल बिल्ली की तरह लगती हैं। You know cat woman. Nadia देखकर हंस कर बोली थी। और मुझे बिल्लियाँ बिल्कुल पसंद नहीं। खाओगी? उसने हाथ में पकड़ा चिप्स का पैकेट बढ़ाया। Mehmal ने एक खामोश निगाह उस पर डाली और नो थैंक्स कहकर सर झुकाए अपनी किताब पे कुछ लिखने लगी। सर झुकाने से उसकी ऊँची पोनीटेल मजीद उठ जाती और भूरे बाल गर्दन पर गिरते दिखाई देने लगते। माय प्लेजर. नादिया ने शाने उचका कर पैकेट वापस ले लिया। वो खामोशी से सर झुकाए कुछ लिखती रही। वो लाइब्रेरी में नादिया को कल ताई अम्मा के जवाब वाली बात बताने आई थी, मगर उसका तंज सुनकर दिल एकदम टूट सा गया था। बस चुटकी बजाते उसने Mehmal की खूबसूरत बादामी सुनहरी आँखों को बिल्ली से मुशाबा करार दे दिया था। शायद इसलिए कि वो आम सी सूरत की नादिया जब Mehmal के साथ चल रही होती तो बहुत से सर मुड़कर हमेशा सताइशी निगाहों से Mehmal को ही देखते थे। दराज कद, स्मार्ट, लंबी गर्दन और ऊँची ब्राउन पोनीटेल वाली लड़की, जिसकी सुनहरी आँखें धूप में और भी ज़्यादा चमकती थीं, पूरे कॉलेज में पॉपुलर थी। ऐसे में जब वो काजल डालकर मज़ीद खूबसूरत दिखती तो नादिया से कभी कभार बर्दाश्त न होता और वो कुछ ऐसा ज़रूर कह देती जो Mehmal का दिल तोड़ देता था। अब भी वो नादिया अपनी बेस्ट फ्रेंड के पास रोने आई थी, मगर नादिया के पास उसके दुख सुनने की फुर्सत न थी। वो मुसलसल अपने नोट्स में मगन थी और जब ज़रा देर को फारिग हुई तो उसका दिल कुछ ऐसे तोड़ा कि वो फिर कुछ कह ही ना सकी। हाँ, तुम कुछ बता रही थी। वो चिप्स का पैकेट किताब की ओट में किए मुसलसल चिप्स निकाल कर कुतर रही थी। ताई अम्मा की बात थी शायद।
नहीं, कोई बात नहीं थी। अच्छा, मुझे लगा तुम्हें गलत लगा। मैं चलती हूँ, ज़ारा से कुछ काम है। वो मसरूफ़ सी किताबें उठाए बाहर निकल आई। अगले दो रोज़ यूं ही मुजहमिल से गुजरे। परेशानी, मायूसी, नाउमीदी और दुख, वो हर तरह के मनफी ख़यालात में घिरी हुई थी। यूं लगता था जैसे दुनिया से रंग ही ख़त्म हो गए हों। सब कुछ फीका फीका सा था और दिल का बाग वीरान उजड़ा हुआ। और फिर अचानक तीसरे दिन वो स्याह फाम लड़की आ गई। उसने दूर से उसे बेंच पर बैठे देखा तो यकदम गुस्से की एक लहर उसके अंदर उठी। वो तेज़ तेज़ चलती उसके करीब आई। तुम दो दिन से कहाँ थी? स्याह फाम लड़की ने सर उठाया। वो बहुत गुस्से से उसे देख रही थी। मेरा कुछ काम था। मैं तुम्हें मज़ा आता है दूसरों को अपना इंतज़ार करवा के? तुम्हें लगता है मैं तुम्हारी मदद के बगैर मर जाऊंगी? हाँ, हालांकि ऐसा नहीं होगा। तुम तवज्जो लेने के लिए वो बातें करती हो जिससे दूसरा तुम्हारी तरफ खिंचा चलाए, मगर मुझे तुम्हारी बिल्कुल ज़रूरत नहीं है और न मुझे तुम्हारी परवाह है और और मुझे तुम्हारी किताब की भी ज़रूरत नहीं। मैं नहीं मरी तुम्हारी मदद के बगैर। देखो, देख लो, मैं ज़िंदा हूँ। तेज़ तेज़ बोलते वो हाँफने लगी थी। स्याह फाम लड़की ज़रा सा मुस्कुराई। तो तुम मेरा इंतज़ार कर रही थी? नहीं, हरगिज़ नहीं। वो दो कदम पीछे हटी। मुझे तुम्हारी कोई ज़रूरत नहीं है। तुम शायद बुलंद आवाज़ में अपने दिल की आवाज़ को झुटला रही हो। अगर ऐसा है तो ये मत करो। अपने दिल की सुनो, वो तुम्हें कुछ कह रहा है। मुझे डिक्टेट मत करो, मैं अपना अच्छा बुरा खूब समझती हूँ। तुम मेरे साथ उम्मीद अफजा बातें करके अपनी किताब मुझे बेचना चाहती हो। मैं खूब समझती हूँ तुम्हारा मकसद, मगर याद रखना मैं तुमसे ये किताब हरगिज़ नहीं ख़रीदूंगी। ना ही मैं तुम्हें ये बेच रही हूँ। लेकिन एक दिन ऐसा आएगा जब तुम खुद मुझसे ये किताब मांगने आओगी और तब मैं तुम्हें फ़ौरन ये थमा दूंगी। अभी तुम सफ़र के आगाज़ में हो और जब थकोगी तो इस किताब के पीछे आओगी। मुझे तुम्हारी किसी बात का बुरा नहीं लगा। मुझे बस तुम्हारे थकने का इंतज़ार है। तुम्हारी बस आ गई है। उस वक्त तो वो गुस्से में पलट गई, मगर फिर सारा दिन यही सोचती रही कि उसको उस स्याहफाम लड़की को देखकर हो क्या गया था। क्यों उसने उस पर इतना गुस्सा किया? वो क्या लगती थी उसकी? उसने क्या बिगाड़ा था उसका? और उसे गुस्सा किस बात का था? यूं अनजाने लोगों के साथ इस तरह का सुलूक तो Mehmal इब्राहिम कभी ना करती थी, फिर अब क्यों?
नदामत और शर्मिंदगी के एहसास ने उसे पूरा दिन जकड़े रखा। वो किचन के तमाम काम बेतवज्जही से निपटाती रही, पढ़ाई भी ठीक से ना कर सकी। पेपर्स हो रहे थे, अब भी उसके पास पढ़ने को बहुत कुछ था, मगर सारा दिन एहसास जुर्म उसे अंदर ही अंदर कचोके लगाता रहा। और जब रात को अचानक रज़िया फूफो की आमद का शोर उठा तो वो बहुत बेदिली से लाउंज में आई थी। फ़ायका आजकल सारा दिन मेरे साथ किचन में लगी रहती है। मैं मना तो करती हूँ, मगर मजाल है जो ये मुझे किसी काम को हाथ लगाने दे। आज भी पुडिंग बनाई थी, कह रही थी सारे मामू शौक़ से नहीं खाते हैं, उन्हें दे आऊँ। मैंने खुद कहा खुद ही दे आओ, मामुओं में तो जान है मेरी बच्ची की। और सब ठीक है घर में? फवाद कहाँ है, नज़र नहीं आ रहा। मेहताब ताई के हमरा अंदर दाखिल होती रज़िया फुप्पो ने बात के अख्ताम पर इधर उधर देख कर बज़ाहिर सरसरी सा पूछा था। फवाद तो नज़र न आया, मगर Mehmal पे निगाह पड़ी तो चेहरे पे नागवारी बिखर गई। शायद इस वजह से कि उनकी आखिरी बात पर वो ज़रा इस्तेहज़ाइया सा मुस्कुराई थी। लड़की, कोई काम काज भी है तुम्हें? जब देखो लोठा की लोठा इधर उधर भागती फिर रही होती हो। मेरी भाभी का जिगरा है जो मुफ्त खोरों को घर में टिका रखा है, वरना मैं होती तो। हम्म। उन्हें उसकी मुस्कुराहट तपा गई थी, जैसे चोरी पकड़ी गई हो, सो बिगड़ कर कहती बड़े सोफे पर जा बैठी। फ़ायका भी दोनों हाथों में ट्रे पकड़े जिस पर दो डोंगे रखे थे चली आ रही थी। फैशन के मुताबिक शॉर्ट शर्ट के नीचे ट्राउज़र्स और लंबे लंबे बाल खुले थे जिनमें चोटी के बल साफ नज़र आते थे। वो सिदरा की तरह खूब मेकअप करती थी और इस तरह शायद ज़रा कबूल सूरत लग जाती, अगर वो गहरे मस्कारे और आई मेकअप के ऊपर वो बड़ा सा स्याह फ्रेम का चश्मा ना लगाया करती। ये किधर रखूं मुमानी जान? वो रुक कर मध्यम आवाज़ में पूछ रही थी, वरना यही फ़ायका थी जो कुछ अरसा कबल बेहंगम शोर किया करती। किचन में रख दो, बल्कि Mehmal तुम ले जाओ। लाइए। Mehmal आगे बढ़ी तो फ़ायका ने कदरे तज़ब्ज़ुब से माँ को देखा। दे दें फ़ायका बाजी, फवाद भाई तो वैसे भी अभी ऑफिस से नहीं आए, फूफो पूछ रही थी अभी उनका। वो बेनियाजी से कहकर ट्रे लिए किचन में आई। फवाद अभी तक नहीं आया? फूफो ने बेचैनी से घड़ी देखी, फिर फ़ायका को आँख का इशारा किया। वो फ़ौरन मेहताब ताई के बिल्कुल मुकाबिल सोफे पर मुअद्दब सी बैठ गई। हाँ, कुछ काम था शायद। और तुम ठीक हो? ताई रिमोट उठाकर चैनल बदल रही थी। अंदाज में अजब शान बेनियाजी थी। जिनके फवाद जैसे बेटे हों उन पे बेटियों की माएँ यूं ही मक्खियों की तरह भिन भिनाती हैं। वो रज़िया फुप्पो के अतवार खूब समझती थीं।
ये पुडिंग फ़ायका बाजी ने बनाई है फुप्पो। वो वापस आकर उनके सामने सोफे पर टांग पे टांग रखकर बैठ गई। वही जीन्स, कुर्ता, गर्दन में मफलर की तरह लिपटा दुपट्टा और ऊंची पोनी टेल। ये उसका मखसूस हुलिया था। हाँ तो और नहीं तो क्या। अच्छा, आप तो उस रोज़ अपनी माई सलीमा से पुडिंग बनवा रही थी। वो जब मैं आपके घर गई थी, आप तो कह रही थी कि ना आपको और ना ही फ़ायका बाजी को पुडिंग बनानी आती है। फ़ायका बाजी? उसने चेहरा फ़ायका की तरफ मोड़ा। अभी रिसेंटली सीखी है आपने? हाँ हाँ, मेरे साथ आजकल सब कुछ सीख रही है, बैठकर मुफ्त की रोटियां नहीं तोड़ती। फुप्पो चमक कर बोली। ताई महताब रिमोट पकड़े चैनल बदल रही थीं। चेहरे पे अलबत्ता वाज़े बेजारी छाई थी। और आपने किससे सीखी? अपनी मासी से? ज़्यादा ज़बान नहीं चलने लगी तुम्हारी Mehmal. ये तो मेरी भाभी का हौसला है कि तुम्हें बर्दाश्त करती हैं। इनकी जगह मैं होती तो दो दिन में घर से निकाल देती। इनकी जगह आप कैसे हो सकती थी फुप्पो? दूसरों के पैसे पे ऐश करना एक आर्ट है और ये हर किसी को तो नहीं आता ना। शट अप Mehmal. ताई ने गुस्से से रिमोट रखा। ज़्यादा बकबक की तो टांगें तोड़कर रख दूंगी। अरे हम ना रखती तो किधर जाती तुम? हाँ? इंग्लैंड। वो आराम से टांग पे टांग रखे पाँव झुला रही थी। क्या मतलब? वो सब चौंके। मैंने स्कॉलरशिप के लिए अप्लाई कर दिया है और बहुत जल्द मैं तो अम्मा को लेकर इंग्लैंड चली जाऊंगी। सो आप अभी से मुलाजिम ढूंढना शुरू कर दें। आप बैठे, मैं ज़रा किचन देख लूँ। वो उठकर किचन की तरफ चली आई। जानती थी कि उनके सरों पर बम फोड़ कर आई है, मगर उस वक्त उन सबको सताने का दिल कर रहा था।